नमस्कार, मैं शालिनी। आज मैं आपको राई का पाउडर और जीरा का पाउडर, जीरा का जो भुना हुआ पाउडर होता है वो कैसे तैयार करते हैं बतलाती हूँ। सबसे पहले हम कढ़ाई को गर्म होने चढ़ाते हैं। कढ़ाई थोड़ा गर्म हो गया है, हम इसमें जीरा डालेंगे। धीरे धीरे हमें इसे भूनना है। इसे कैसा भूनना है वो देखिए, मैं आपको दिखलाऊंगी। इसे हमें इस तरह से हिलाते हुए ही भूनना है, छोड़ेंगे नहीं, तब बराबर नहीं भूनता है। जिस भी चीज़ का पाउडर उसको सबसे पहले हम चेक कर लेंगे, उसमें कोई गंदा नहीं होना चाहिए, धूल गर्दा नहीं होना चाहिए। हम उसे सबसे पहले उसकी गंदगी को हटा लेंगे, अगर थोड़ा बहुत गंदा है तो, और धूल है तो हम उसे झाड़ लेंगे चलनी से, झाड़ कर, और तब हम उसे वो, वो पाउडर बनाने के लिए इस्तेमाल करेंगे। तो अभी सबसे पहले तो हम जीरा को इस तरह से एकदम धीरे धीरे बहुत ही सीम आंच करके हम और इसे भूनेंगे। जब हम इसे सीम आंच करके इस तरह से हिलाते हुए भूनते हैं तो जीरा अच्छी तरह से भून जाता है और एकदम खुशबू आने लग जाता है, सौंधी खुशबू आती है जीरा की। हल्का भी भूनने पर खुशबू आना शुरू हो जाता है, लेकिन हमें इसे थोड़ा सा भूनना है। आपको इसे भूनने में ऐसा लगेगा कि इसमें मॉइस्चर है, ऐसा लगता है। तो जैसे ही इसका मॉइस्चर ख़त्म होगा और ये अच्छी तरह से भून जाता है तो ये आप इस तरह से हिलाएंगे तो हल्का लगेगा। और जब तक इसमें मॉइस्चर और अच्छी तरह से नहीं भुना हुआ है तो ये इस तरह से हिलाने पर ही भारी लगता है। तो ये भी एक पहचान है। हाँ, अब इसे हमें जलाना नहीं है। जैसे ही जीरा भूनने में आपको हल्का लगने लगे, आप थोड़ा सा इसे इस तरह से हिलाकर भूनें। जलने से बिल्कुल बचाना है, इसलिए हमें इसे तेज़ फ्लेम पर नहीं भूनना है। बिल्कुल सिम फ्लेम पर हम इसे धीरे धीरे भूनेंगे। धीरे धीरे भुना हुआ जीरा ही अच्छा होता है, अच्छी तरह से भूनता है। और ये बिल्कुल हल्का हो गया है, बिल्कुल हल्का। इसका मॉइस्चर पूरी तरह से निकल चुका है और ये हल्का हो गया है और ये भुन भी गया है और बहुत सुंदर खुशबू आ रही है। हम स्टोव को बंद करके और इस जीरा को प्लेट में निकाल लेंगे, कढ़ाई में नहीं छोड़ेंगे, तब ये जल जाएगा। इसे हम प्लेट में निकालेंगे।
ये बस जैसा इसका अपना कलर होता है उससे देखिए ये थोड़ा सा ब्राउन है, हल्का सा ब्राउन हो जाता है भुनने से और खूब हल्का हो जाता है। हम इसे अब ठंडा करेंगे, ठंडा करके हम तभी पाउडर बनाएंगे। अब हम इसे पीस लेंगे। ये बिल्कुल ठंडा हो गया है, ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। हम इसे पीस लेंगे। किसी भी पाउडर को बनाने में इस बात का ध्यान रखें कि हमें ठंडा करना ही होता है अगर भूना गया है तो। इसे पीसने के लिए आप चाहे तो चटनी के पॉट में भी पीस सकते हैं, पिस जाता है, नहीं तो सूखा वाला जो पीसने का पॉट होता है इसका ब्लेड थोड़ा सा अलग होता है, तो इस ब्लेड को लगाकर और हम पॉट में इसे डालकर पीस लेंगे। तो देखिए ये बिल्कुल अच्छी तरह से पीस गया है। हम इसे जिस भी पॉट में भर के रखना है रख लेंगे। आप किसी भी पेपर पर पाउडर को निकाल लें, ठीक है? उसके बाद आप किसी भी जार में भरेंगे तो ये बहुत आसानी से भर जाता है, भर सकते हैं आप इस तरह से करके किसी भी जार में, चाहे वो छोटे मुंह का हो चाहे बड़े मुंह का हो, हम बहुत ही आसानी से भर सकते हैं। अब हम इसी जार में राई को भी पीस लेंगे। इस राई को पीसने के लिए भूनने की ज़रूरत नहीं होती है। आप बस देख लें कि एकदम बढ़िया है, साफ है। चाहे तो आप किसी चलनी में डाल करके इसे झाड़ सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कि इसमें कोई गंदगी नहीं है। थाली में डाल करके आप इसे झाड़ सकते हैं। तो इसे सबसे पहले तो चेक कर लेंगे कि इसमें कोई गंदगी तो नहीं है, और उसके बाद हम इसे पीस लेंगे सीधा। इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है राई को। ज़्यादा से ज़्यादा आपको लगे कि कहीं ख़राब ना हो जाए तो आप इसे धूप में सुखा लें, अगर आपके पास धूप की व्यवस्था है तो, नहीं तो इसे भूनने की ज़रूरत नहीं है। और हम इसी पॉट में राई को डालेंगे और पीस लेंगे। राई को हम नहीं भूनते हैं क्योंकि राई को भूनेंगे तो ये कड़वा ज़्यादा हो जाता है। एक बात और मैं आपको बता देती हूँ कि रायता में या अचार में इस राई का पाउडर को अगर आप डालते हैं तो ज़्यादा स्वादिष्ट लगता है। पीला वाला सिर्फ देखने में मज़ेदार होता है, वो पीला रंग का थोड़ा कलर आ जाता है, उससे स्वादिष्ट इसी राई के पाउडर से अचार लगता है। इसमें एक अलग ही टेस्ट होता है, पंजेंट टेस्ट जो होता है, उसके कारण अचार का या फिर रायता वगैरह का स्वाद बढ़ जाता है। तो हम इसे अब पीस लेंगे। तो देखिए ये खूब अच्छी तरह से पीस गया है।
खूब अच्छी तरह से पिस चुका है। हमें जैसा चाहिए होता है पाउडर उस तरह का ये पीस गया है। हम इसे अब जिस भी पॉट में भर के रखते हैं ये कभी भी ख़राब नहीं होता है। तो इस तरह से हम राई का पाउडर तैयार करते हैं। राई का पाउडर हम रायता में, अचार वगैरह में इस्तेमाल करते हैं। तो थोड़ा सा हंड्रेड ग्राम पीस करके इस तरह से रख लेते हैं और इस्तेमाल करते हैं। तो देखिए इस तरह से आज मैंने आपको बतलाया कि bhuna jeera powder कैसे तैयार करते हैं और राई का पाउडर कैसे तैयार करते हैं। राई का पाउडर को हम बहुत ही आसान तरीका है तैयार करने का, बस आप उसे छू कर देख लें। आपको लगता है थोड़ा मॉइस्चर वगैरह है तो थोड़ा भारी लगता है छूने से, आप उसे थोड़ा धूप में सुखा लें, लेकिन उसे भूनते नहीं हैं, बस सीधा ही हम इसे पीसते हैं, क्योंकि राई का पाउडर अगर हम भून देंगे तो ये कड़वा हो जाएगा, फिर सभी चीज़ का टेस्ट ख़राब हो जाएगा। तो हम इस राई के पाउडर को रायता है, अचार है, इन सब पर में डालने में इस्तेमाल करते हैं। रायता में इसी राई का पाउडर अच्छा लगता है, या अचार में पीला राई जो होता है वो सिर्फ सुंदर दिखता है, मज़ा आता है, लेकिन खाने में जो स्वाद बढ़ाता है वो ये राई का पाउडर है। और साथ ही साथ भुना जीरा का पाउडर तो हम लोग बहुत जगह इस्तेमाल करते हैं। चाट है, दही भल्ला है, रायता, रायता में भी डालते हैं, चाट है, दही भल्ला है, रायता है, फिर आप छाछ पीते हैं, सत्तू पीते हैं, आम का जो पन्ना बनाते हैं, उन सब में बहुत सारी चीज़ों में हम भुना जीरा का इस्तेमाल करते हैं। तो उसे हम इस तरह से तैयार करते हैं, लेकिन इसे हम बिल्कुल ध्यान से भूनते हैं, बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है। बहुत ज़्यादा भूनेंगे तो जीरा का गुण ख़त्म हो जाता है। हमें इसे मॉइस्चर हटाना है और हल्का सा भूनना है ताकि ये हल्का सा अपना कलर चेंज करे और हम उसके बाद इसे ठंडा करके पीस लेते हैं। तो इस तरह से bhuna jeera powder तैयार हो जाता है। आप इसे पैक करके और रखते हैं, कभी भी ख़राब नहीं होता है और इसे आपको फ्रीज़र में रखने की ज़रूरत नहीं है। आप बस इतना ही ध्यान रखें, जब भी आप इसमें चम्मच डालते हो तो आप सूखा चम्मच इस्तेमाल करें, तो ये आप पूरे साल रखें, ख़राब नहीं होता है। राई का पाउडर भी कभी ख़राब नहीं होता है, बस सावधानी मॉइस्चर से बचाना होता है। तो इस तरह से हम ये दोनों पाउडर बनाते हैं। आप इसे बनाकर देखें और अपने कमेंट्स हमारे साथ ज़रूर शेयर करें। वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आप लोगों के सपोर्ट की ज़रूरत होती है तो आप लोग हमें सपोर्ट ज़रूर करें। धन्यवाद।